हेलो गाइस वेलका बैक टू मैं चैनल क्रिकेट बायो तो आज के आमारे वीडियो गाव टॉपिक है वाव टू इंक्रीज यो बैट स्पिड इन क्रिकेट तो मैंने इस टॉपिक को इसलिए चूज किया है क्योंकि मुझे इंस्टागाम पर काफी सारे मैसेज आ रहे थे इस कॉपिक पर वीडियो बनाओ तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ दो ऐसी ड्रिल्स बताऊंगा आपको जिससे आपकी बैट स्पीड काफी हद तक इंप्रो हो जाएगी और एक बार आपने अपनी बैट स्पीड इंक्रीज कर ली फिर आप चौकी छक्के आसानी से मार सकत तो चलिए फिर हम कोई बिना कोई टाइम वेच कि हम इस वीडियो को शुरू करते हैं तो हमारी फर्स्ट टिप है प्ले विथ हैवी बैट अब हम अक्सर मेस दोनी सवर को देखते हैं कि वह डबल बैट यूज करके शैडव प्रैक्टिस करते हैं अब कुछ लोगों को यह में bonach नहीं होगा कि वह डबल बैट यूज करते हैं वह डबल बैट यूज इसलिये करते क्योंकि इनसे डबल बैडियुस करने से उनकी बैट स्पीड काफी हग फैट तक इंपूँडी होती है वह मैच से पहले हैसे डबल गयूज करके शैडव प्रैक्टिस किया करते हैं अगर आपके पास दो दो बैट अवेलेबल ना हो तो आप कैसे अपनी बैट स्पीड को इंक्रिस करोगे तो मैं एक ड्रिल लेका हूँ उस ड्रिल में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास दो दो बैट अवेलेबल नहीं है तो आप कैसे अपनी bat speed को increase कर सकते हो तो चलिए हम उस drill को देखते हैं तो इस drill को करने के लिए मैंने एक normal bat लिया है अब मुझे इस normal bat को heavy bat बनाना है तो मैं इस normal bat से कोई वजंदार चीज बांधूंगा तो आप देख सकते हो मैंने दो पत्तर लिये अब इन दोनों पत्तर को मैंने bat से बांध दिया है अब weight use करते समय आप ध्यान रखना कि आपको उपर और नीचे दोनों तरफ equal weight use करने है अगर आप सिफ नीचे की तरफ weights use करोगे तो आपको bat पकडने में थोड़ा अजीब लगेगा क्योंकि weight पूरा एक side हो चुका है तो इसमें bat पकडने में थोड़ा आप comfortable नहीं रहोगे और weight use करने के बाद ये bat heavy बन चुका है अब इस heavy bat से आपको shadow practice करनी है इस heavy bat से आपको shadow practice करनी है और वो सारे shots खेलने हैं जो आप match में खेलते हो इस heavy bat से तो चलिए मैं आपको ये drill एक बार करके दिखा देदाओ तो ये drill करने के बाद आपके हातों के muscles काफी ज्यादा strong हो जाएंगे क्योंकि आपने practice heavy bat से की ती अब जब मैं ये normal bat पकड़ता हो तो मुझे ये काफी हलका लग रहा है पकड़ने में और इससे मेरी bat speed automatically काफी अध्तक improve हो जाती है तो इस drill को try जरूर करना और मुझे comment करके जरूर बताना कि आपको इस drill से कितना फाइदा मिला और ये drill आप तभी करना जब आपके पास double bat available ना हो तो मैंने ये इसलिए बाता है था कि जिस इसके पास double bat available ना हो वह ऐसे practice कर सकते जिसके पास double bat available है वह इस तरह practice कर सकते और मैं इसका इस वीडियो का i button पे link भी दे दूंगा तो most of right hand batsmen का right hand ज्यादा strong होता है as compared to left hand अब इसका disadvantage क्या होता है जो भी यंग cricketers होते उनका वह heavy bat से नहीं खेल पाते क्योंकि उनका left hand weak हो वह heavy bat से नहीं खेल पाते और अगर आपको अपनी bat speed increase करनी है तो आपका left hand strong होना बहुत जरूरी है अगर आप right hand batsman हो और left hand strong होना क्यों जरूरी है left hand strong होना इसलिए जरूरी है क्योंकि आपका left hand है वह आपके bat को guide करता है और जब भी आप bat उठाते हो तब most of the pressure आपका left hand प देखते हैं तो इस drill को करने के लिए आपको left hand से bat पकड़ना है अगर आप right hand batsman हो अगर आप left hand batsman हो तो आप इसका opposite कर सकते हो तो मैंने आपको left hand से ऐसे bat पकड़ना है और अपने right hand में ball रखना है अब आपको क्या करना है अब आपको यह जो ball है आपको अपने सामने ऐसे drop और लेफ्ट ऐंड से ऐसे खेलना है इस तरह प्रैक्टिस करने से आपका लेफ्ट हैंड वो स्टॉ वह ओगा है लेफ्ट हैंड की मसल्स इंप्रूव होगी और आपका अगर लेफ्ट एंड स्टॉंग हो गया तो आपकी बैट स्पीड आपको अपने मसल्स को रोज ट्रेन करना है तो आपकी बैट स्पीड तब तक इंक्रीज नहीं होगी जब तक आपके मसल्स स्ट्रॉंग नहीं हो जाते पर बैट स्पीड इंक्रीज करने के लिए आपको कौन से मसल्स पर ज्यादा ध्यान देना है कौन से मसल्स पर आपको ज्यादा फोकस करना है तो सबसे पहला मसल्स है आम्स अपको अपने आम्स पर बहुत ध्यान देना है अगर आपको बैक शोल्डर चेस्ट लेक्स इन सब प करके आपकी help करूँगा और मुझे comment करके ये भी बताओ कि आपको next video कि topic पे चाहिए और हमें Instagram पे ज़रूर follow कीजिए यह हमारा username cricketbio1 और यहां से मुझे subscribe कर लिजिए क्योंकि मैं ऐसे interesting videos लाते रहता हूं thank you for watching my video